हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है काफ़ी अच्छे होंगे। तो कल के टॉपिक से आगे आज हम शुरू करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले एक फ्रेश विंडो वर्ड का डॉक्यूमेंट लेते हैं और यहाँ पे कुछ लिख लेते हैं। जैसे हम जानते हैं एक शॉर्टकट है RAND bracket open close enter. अब ये रैंडमली कुछ लिख दिया है और यहाँ पे हम आज यूज़ करने वाले हैं insert के हेडर का और फुटर का और पेज नंबर का। तो सबसे पहले हेडर में आते हैं। हेडर मतलब होता है सबसे ऊपर टॉप, मतलब सिर। अब सिर पे कुछ भी सबसे ऊपर लिखना है तो उसका कुछ अलग अलग डिज़ाइन है, आप यहाँ से देख सकते हैं या फिर अपना डिज़ाइन खुद बना सकते हैं। तो हम एक यहाँ पे सिंपल सा डिज़ाइन लेते हैं, डॉक्यूमेंट का नाम डाल देते हैं बाबा IT। और जब नीचे आते हैं तो यहाँ पे जैसे हम दूसरे पेज में लिखना शुरू करेंगे, इसकल टू, जैसे हम दूसरे पेज पे आएंगे तो वो हेडर ऑटोमेटिक अपने आप आ जाता है। अब आप ये कहेंगे कि ये तो ये दिखाई साफ नहीं दे रहा है सर, ये कम दिखाई दे रहा है। Don't worry, जब आप इसका प्रिंट आउट लेंगे तो ये देखिए पूरा डीप दिखाई देगा और सही जगह पे दिखाई देगा। वो क्यों होता है वो आगे देखेंगे, उसके लिए कोई घबराने की जरूरत नहीं है। तो ये हेडर हम अपने ढंग से कुछ भी लगा सकते हैं और वहाँ पे कुछ भी एडिट कर सकते हैं। कुछ हेडर में और क्या हो सकता है कि हमारा जिस टाइप का हेडर हो, सबसे सिंपल पहले देखना शुरू करिए कि कुछ लिख सकते हैं, यहाँ पे पेज नंबर भी लगा सकते हैं और बहुत तरीका से अपना हेडर भी बना सकते हैं। जैसे अपना हेडर यहाँ पे क्लिक करना है और हेडर बनाने के लिए कुछ नहीं करना है, आप पिक्चर में आइए और एक पिक्चर लगा दीजिए, सिंपल पिक्चर लगा देते हैं। और इस पिक्चर का साइज बहुत बड़ा है तो इसको थोड़ा छोटा कर दिया जाए। लीजिए, ये एक हेडर लग गया। अब ये जब जब पेज अलग अलग होगा तब तब ये हेडर सब पे नजर आएगा। देखिए, तो इस टाइप से आप अपना हेडर एक बना सकते हैं। इस हेडर के बाद अब आता है फुटर। जैसे हेडर था वैसे ही फुटर है, एक ऊपर और एक नीचे। इस फुटर में आप अपने डिज़ाइन से अपने अनुसार कुछ भी लगा सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है, जैसा आप चाहें वैसा कर सकते हैं। अब आप ध्यान दीजिए कि जब भी हम हेडर और फुटर खोल रहे हैं तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन आ रहा है एक अलग से हेडर एंड फुटर का। इसमें क्या कर सकते हैं आप, हेडर में हेडर का पेज जोड़ सकते हैं, फुटर में फुटर का, page number, date and time, document info, date and time भी इसमें आप जोड़ सकते हैं आसानी से।
उसके बाद डॉक्यूमेंट का इंफॉर्मेशन भी जोड़ सकते हैं, पिक्चर भी जोड़ सकते हैं, क्विक पार्ट भी जोड़ सकते हैं, ऑनलाइन पिक्चर भी जोड़ सकते हैं, प्रीव्यू नेक्स्ट बटन भी जोड़ सकते हैं। Preview next button click, preview और नेक्स्ट बटन के लिए आपको यहाँ पे एक डिज़ाइन करना पड़ेगा, वो आगे इसमें आएगा, उसमें करेंगे हम लोग। देखिए यहाँ पे क्लिक कर देते हैं और उसके बाद डिफरेंट पेज। अब देखिए ये जो पार्ट है ये अब आगे हम जो जब देखेंगे तब आएगा। हेडर फ्रॉम टॉप और फुटर फ्रॉम बॉटम, ऊपर से कितना और नीचे से कितना गैप पे होना चाहिए हेडर और फुटर। यहाँ पे देखिए फुटर को जब हम यहाँ से बढ़ाएंगे तो देखिए वो बढ़ रहा है, नीचे वाला बढ़ रहा है। अगर उसको हम कम करेंगे तो वो नीचे वाला कम हो रहा है और एक लिमिट के अनुसार वो जाके रुक जाएगा। ठीक है, यहाँ से क्लोज हेडर और फुटर कर सकते हैं। अब यहाँ insert पे आते हैं और यहाँ पे आते हैं पेज नंबर। जैसे हेडर और फुटर था वैसे ही हम अपने डॉक्यूमेंट का पेज नंबर कहीं भी दे सकते हैं। Top of page, bottom of page, page margin पे, कस्टम करंट पोजीशन पे जहाँ पे आपका भी माउस है वहीं पे दे सकते हैं, फॉर्मेटिंग पेज नंबर और रिमूव पेज नंबर। तो हेडर और फुटर जो था उस स्थिति में हम वहाँ पे पेज नंबर भी अपना इशू कर सकते हैं। टॉप पे एक पेज नंबर लगा देते हैं, देखिए पेज 2। अब जितना पेज हमारा होते जाएगा वो उतना पेज लिखते जाएगा। लेकिन जैसे पेज खोलते हैं तो यहाँ पे फिर से आ जाता है और यहाँ पे आता है डिफरेंट पेज नंबर। जैसे यहाँ पे क्लिक कर देते हैं डिफरेंट पेज नंबर, इसका मतलब कि जो पहला नंबर का पेज होगा वो नहीं आएगा और वो कहाँ से शुरू करेगा तो 2 नंबर से। अब इसके लिए एक काम करते हैं, थोड़ा सा डॉक्यूमेंट को और इंटरेस्टिंग बनाने के लिए कंट्रोल ए, कंट्रोल सी और कंट्रोल we कर लेते हैं। डॉक्यूमेंट थोड़ा सा बड़ा साइज का कर लेते हैं ताकि समझने में आसानी हो। अब फिर से insert पे आते हैं और यहाँ पे आते हैं पेज नंबर पे। पेज नंबर तो आप देख लिए कि कहाँ कहाँ लग सकता है। अब यहाँ पे आता है करंट पोजीशन भी देख ले, format page number. Format page number का मतलब होता है कि आपका जो पेज नंबर है वो आप कहाँ से स्टार्ट करना चाहते हैं। यहाँ पे देखिए कि दूसरे पेज में हमारा जो पेज नंबर है 2 से स्टार्ट है। हम चाहते हैं कि इस पेज नंबर को हम 2 से स्टार्ट नहीं करें, हम इसको कर दें 20 से स्टार्ट। ओके, 20 कर दीजिए, वो 20 के बाद शुरू हो जाएगा और लास्ट तक कहाँ जाएगा 38। यहाँ पे 20 नंबर एक ऊपर था क्योंकि हमने डिफरेंट पेज लगाया हुआ था, और यहाँ से 21, 22, 23 जो भी है वो आ जाएगा।
और यहाँ से हम रिमूव भी कर सकते हैं सारा पेज नंबर को। तो ये पेज नंबर, हेडर, फुटर और पेज नंबर बड़ा इंटरेस्टिंग है। जब आप यूज़ करेंगे तो ये ज़्यादा मज़ा आएगा समझने में और ज़्यादा अच्छा रहेगा। जब आप कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं इस टाइप का जिसमें अलग अलग पेज नंबर डालना है, अलग अलग स्टाइल का पेज नंबर डालना है, तो उस स्थिति में आपको ये काफ़ी हेल्प करेगा। तो आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। कल के वीडियो में टेक्स्ट के बारे में देखेंगे। तो आज के लिए thank you very much.